हेलो दोस्तों, मैं हूं रजत, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में। दोस्तों, कभी स्कूल या कॉलेज में अपने उस बेस्ट फ्रेंड का इंतजार किया है क्लास में बैठकर, जिस दिन आपको वो बोल दे कि मैं आने वाला हूं और अगले दिन वो आए ना, तो कितना गुस्सा आता है और उस साथ ही कितना इंतजार उसका रहता है कि निगाहें जो है वो दरवाजे से हटती ही नहीं है। लेकिन अब पहली बार आप देखने वाले हैं किसी टीवी सीरियल के अंदर जब एक प्रोफेसर की निगाहें केवल और केवल दरवाजे पर टिकी है और उसका फेवरेट स्टूडेंट आया नहीं। अब देखिए आने वाला एपिसोड सीरियल ghumhaikisikeypyarmain का बहुत कमाल का और बहुत ही पॉजिटिव होने वाला है, जो कि आपके लिए काफी इंटरेस्टिंग होगा। Because देखो, कोई भी टीवी सीरियल क्यों ना हो, एक पॉजिटिव वाइब की जरूरत जो है हम सभी को होती है और हम सभी उसके लिए बहुत एक्साइटेड रहते हैं। तो आने वाले एपिसोड भी बहुत सारे पॉजिटिव चीजें आपके लिए लेकर आने वाला है। मैं आपको बताऊंगा डिटेल के अंदर कि क्या कुछ खास है, तो जुड़े रहिए वीडियो में लास्ट तक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए आपके फेवरेट टीवी सीरियल से जुड़ी ऑल न्यू अपडेट्स के लिए। अब देखो किस तरीके से ईशान बुके लेकर जाने वाला है, किस तरीके से सॉरी बोलने वाला है, किस तरीके से ईशा मैम से सभी सजेशन मांगने वाली है, किस तरीके से एसीपी आने वाला है, सब कुछ मैं आपको ऑलरेडी कई सारे वीडियोस में डिटेल में एक्सप्लेन कर चुका हूं। आज सीधे बढ़ेंगे हम उस मोमेंट की ओर जहां पर एक गुरु की निगाहें टिकी है दरवाजे पर कि उसका फेवरेट कब आने वाला है। अब देखिए यहां पर ईशान सुबह पहले ही कॉलेज पहुंच गया है और पूरी तरीके से जो है इस चीज को लेकर एक्साइटेड है कि मैं क्लास में जाऊंगा तो वहां पर सभी आएगी। अब इसके लिए उसे टाइम का कुछ अता पता नहीं है, टाइम से पहले वो कहीं और जा रहा है, टाइम का उसे अता पता नहीं है, किसी और की क्लास में घुसे चला आ रहा है। तो ऐसे कई सारी अटपटी चीजें यहाँ पर ईशान करते हुए नजर आएगा और फिर खुद को ही समझाते हुए नजर आएगा कि ईशान भोसले प्रोफेसर है तो कॉलेज का, ये सब क्या कर रहा है, और यहाँ पर पूरी तरीके से वो जो है सभी का इंतजार कर रहा है। अब देखो उचित समय भी आने वाला है जब सभी का इंतजार करते हुए उसे अपनी क्लास में तो जाना ही पड़ेगा, पर अब देखिएगा कि सभी तो क्लास में मौजूद नहीं है, तो पूरी तरीके से वो जो है अपने लेक्चर को यहां पर रोक देने वाला है। और जब क्लास के अंदर ईशान सर खुद जो है लेक्चर रोक दे और कुछ कहे ना, तो सभी स्टूडेंट सोचने वाले हैं कि वो सर जो एक मिनट टाइम वेस्ट नहीं करते, उन्होंने आज क्लास में आ गए हैं और वो कुछ कर भी नहीं रहे। अब ईशान बेचारा खड़े खड़े क्या ही करे, अब कुछ तो करना पड़ेगा ना, क्लास में आया है तो। तो वो कहने वाला है कि तुम लोगों को जो है ना वो सभी चौहान से इंस्पिरेशन लेनी चाहिए, उसकी कॉपी को एक बार देखना चाहिए, जिस तरीके से उसने एग्जाम दिया है ना, तुम लोगों को भी इंस्पायर होना चाहिए उससे, एंड उससे बढ़िया कोई लिख नहीं सकता है। यहाँ पर आयुष हो, ध्रुवा हो और उसकी जो फ्रेंड्स वगैरह है वो सब तो पहले से ही बहुत परेशान है कि फिर से एग्जाम देना पड़ेगा। और इसी बीच ईशान उनको भी ये कहने वाला है कि भैया तुमको तो वापस एग्जाम देना है और अगर उसमें पास हो गए तो क्लास में कंटिन्यू करना, वरना एक बैच पीछे हो जाना।
तो यहाँ पर वो पढ़ाना शुरू करे उससे पहले ही जो है वो सभी की बात करने वाला है और पीछे से आवाज आने वाली है मे आई कम इन सर। और यहाँ पर सभी की एंट्री होते ही जो है ईशान की मुस्कुराहट इतनी ज्यादा फैल जाएगी कि भैया आप लोग सीरियल देखकर फैल जाने वाले हैं कि ऐसा मोमेंट रोज देखने को मिल जाए तो सीरियल के मेकर्स का क्या जाए। और यहाँ पर एंट्री होने वाली है सभी की और यहाँ पर लेक्चर होने वाला है कमाल का, जहां पर ईशान जो इंट्रोडक्शन देने वाला है सभी का कि मिस सावी चौहान का फिर से welcome back आप लोग कीजिए जोरदार तालियों के साथ, क्योंकि इन्होंने मेरे सब्जेक्ट में टॉप किया है और आपको सभी से इंस्पिरेशन लेनी चाहिए। और इस तरीके से सभी जो है क्लास अटेंड करने वाली है। सभी की फ्रेंड्स के चेहरे पर भी ये बड़ी वाली स्माइल होने वाली है कि हमारी तो मसीहा लौट कर आ गई है। अब देखो ये सीन एक तरफ चल रहा है तो दूसरे और हरिणी ताई के बारे में भी लोग पूछ रहे थे यहाँ पर कि आज के एपिसोड में दिखाया जाता है एंडिंग में कि किरण आया है, तो ये किरण आया किसके घर पे था, ईशा मैम के घर पे आया था कि अपने खुद के घर पे थे उस समय सभी और हरिणी ताई। तो दोस्तों बता दूं कि ईशा मैम का घर होने वाला है और जो है वो किरण सुधरने का नाटक करने वाला है और ऐसे में सभी जो है वो कन्विंस करने की कोशिश करेगी हरिणी को कि ये मगरमच्छ वाले आंसू है, झूठ बोल रहा है बंदा। लेकिन यहाँ पर हरिणी बहुत सीधी है, उसे अपने बच्चे के करियर को देखना है, भविष्य को देखना है, इसी कारण वो फिर से जाने का फैसला लेगी और बोली बिसली बातों में आकर जो है फिर से हरिणी जो है किरण के घर पर चले जाएगी। तो ऐसे में यहाँ पर एक सीन तो आपको इधर का देखने को मिल रहा है और दूसरी ओर शांतनु और ईशा जो है पूरी तरीके से सभी और ईशान को लेकर काफी ज्यादा अलग ही लेवल पे बात कर रहे हैं। एंड उन दोनों को तो पता नहीं क्यों है, अब सीरियल के मेकर्स ने उनको कह दिया कि आप लोग तो टारगेट करो ईशान और सभी की जोड़ी को। और ईशा मैम और शांतनु की बातों में अब ऐसा लगने वाला है कि जैसे कि एक दूसरे को पसंद करते हैं वो लोग, लेकिन ये बातें दोनों के दिमाग में अब तक बिल्कुल भी नहीं आई है। और दूसरी ओर एसीपी भी जो है वो शांतनु से मिलते हुए आपको नजर आ सकता है। अब देखिए कॉलेज में तो ये सारे सीन होने वाले हैं, सभी भी ईशान को कहने वाली है कि सर आपका लेक्चर बहुत अच्छा लगा, पर शायद फिर भी मैं रुक ना पाऊँ यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर रहने के लिए मेरे पास कोई जगह वगैरह नहीं है और काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स मुझे है। केवल और केवल मैं अब इसलिए नहीं जा रही हूँ कि आपने मेरा अपमान किया, मैं सारी चीज़ें भुला चुकी हूँ और आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे जो है सारे इल्जाम से मुक्त करवाया। ऐसे में सभी ये सारी बातें कह दे कि पर ईशान के मन में सवाल आएगा, यार इसके पास तो रहने की जगह नहीं है, मैं करूँ तो क्या करूँ। अब इसके बाद ईशान कहेगा कि तुम्हारी एक और मुसीबत है, तो इसका सॉल्यूशन भी मैं ही ढूंढूंगा। और यहाँ पर ईशान जो है फिर हॉस्टल के काम में लगने वाला है, जहां पर बड़े-बड़े राज निकल कर आएंगे। अब अगर उस राज के बारे में जानना चाहते हो तो पिछला वीडियो देख लेना, डिटेल के अंदर एक्सप्लेन किया है, जहां पर थंबनेल लगा हुआ है सभी और ईशान हॉस्टल में और पीछे खिड़की से निशिकांत देख रहा है, तो वो वीडियो चला लीजिएगा, सब कुछ डिटेल में बताया है। ऑल ओवर आने वाले एपिसोड के लिए आप लोग कितने ज्यादा एक्साइटेड हो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। कोई भी सवाल है तो शेयर कर सकते हैं, instagram पर भी सपोर्ट कर सकते हैं, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं मिलूंगा आप सभी लोगों से अगले वीडियो में, जब तक के लिए thank you दोस्तों।